नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में e-Sakshta mobile app की शुरुआत। BPSC शिक्षक भर्ती फेज तीन परीक्षा 16 March को कैंसिल। Bihar में सौर ऊर्जा से खेतों की होगी सिंचाई। kk Pathak ने स्कूल का निरीक्षण कर दिया निर्देश। भारत और इंग्लैंड के पांचवें टेस्ट मैच में देवदत्त पडिक्कल ने किया डेब्यू। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में e-Sakshta mobile app की शुरुआत। Bihar के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री सम्राट चौधरी ने e-Sakshta mobile app की शुरुआत की है और इससे नर्सिंग कॉलेज के छात्र और छात्राएं ऑनलाइन पढ़ाई की सामग्री को मुफ्त में डाउनलोड कर सकेंगे। पटना के स्वास्थ्य भवन में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान सम्राट चौधरी ने नवनिर्मित स्वास्थ्य भवन के पांचवें तल्ले पर पालना घर का उद्घाटन किया और इमारत का मुआयना भी किया। इसके बाद मिशन उन्नयन के प्रतीक चिन्ह का उन्होंने अनावरण किया और इसके साथ ही क्षमता लघु चित्र मिशन उन्नयन की विवरणिका का अनावरण किया। स्वास्थ्य मंत्री ने Bihar के सरकारी अस्पताल में सैनिटरी नैपकिन वेंडिंग मशीन का लोकार्पण किया है। और इधर दरभंगा को कैंसर विशिष्ट अस्पताल के रूप में 10 सालों तक संचालन के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया। Bihar सरकार ने 11 जिलों के अफसरों को दी चेतावनी। Bihar सरकार ने 11 जिलों के अफसरों को चेतावनी दी है। खान एवं भूतत्व विभाग राजस्व संग्रह में सुस्ती दिखाने वाले अफसरों के प्रति सख्त हो चुका है और 11 खनिज पदाधिकारियों को चेतावनी दी गई है। वहीं अगर राजस्व संग्रह की स्थिति नहीं सुधरती है तो इन अफसरों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा और इसके साथ ही इनके खिलाफ वेतन रोकने की कार्रवाई की जाएगी। दरअसल खान एवं भूतत्व विभाग के निदेशक नैयर इकबाल की अध्यक्षता में राजस्व संग्रह की समीक्षा की गई और उसमें ये बात निकलकर सामने आई कि फरवरी के अंत तक एक हजार नौ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए को संग्रहित किया गया, लेकिन तीन हजार छह सौ बासठ करोड़ रुपए की राशि को संग्रहित करने का लक्ष्य था। BPSC शिक्षक भर्ती फेज तीन परीक्षा 16 March को कैंसिल। Bihar में शिक्षक भर्ती की तीसरे चरण की बहाली होने वाली है और 16 March की परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया है। जल्द ही नए शेड्यूल को जारी किया जाएगा। वहीं शिक्षक अभ्यर्थी admit card को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें Bihar लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर विजिट करना होगा। इधर 15 March को दो शिफ्ट में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। पहली पाली में कक्षा 6 से 8 के लिए अलग अलग विषयों की परीक्षा होगी। सुबह साढ़े नौ बजे से पहली पाली की परीक्षा शुरू होगी, जो दोपहर के 12 बजे तक चलेगी, जबकि दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर में ली जाएगी। आपको बता दें कि राज्य के 26 जिलों में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा।
Bihar में सौर ऊर्जा से खेतों की होगी सिंचाई। Bihar में सौर ऊर्जा से अब खेतों की सिंचाई होगी। इस संबंध में ग्रामीण विकास विभाग के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी ने कहा है कि Bihar कृषि प्रधान राज्य है और कृषि जनित कार्बन उत्सर्जन को कम करने में सौर ऊर्जा की महत्वपूर्ण भूमिका है। अरविंद कुमार चौधरी ने जानकारी दी कि सौर सिंचाई से जुड़ी नीति को तैयार किया जाएगा और उसके क्रियान्वयन में जीविका दीदियों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। वहीं सौर ऊर्जा के उपयोग से गांव में उद्यमिता को बढ़ावा मिलेगा। राजभवन ने कुलपतियों को शिक्षा विभाग की बैठक में जाने से रोका। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak की ओर से 9 मार्च को विश्वविद्यालय की वीसी और पदाधिकारी की बैठक बुलाई गई है, लेकिन राजभवन ने कुलपतियों आदि को इस बैठक में शामिल होने से रोक दिया है। इससे पहले भी 28 फरवरी को शिक्षा विभाग ने कुलपतियों की बैठक बुलाई थी और इसमें शामिल होने के लिए राजभवन ने रोक लगा दी थी। राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच टकराव बढ़ता नजर आ रहा है। फिलहाल राजभवन ने पत्र जारी कर कुलपतियों को कहा है कि वो बगैर कुलाधिपतियों के आदेश के मुख्यालय नहीं छोड़ेंगे। लिखित या टेलीफोन के माध्यम से अनुमति ली जाएगी और आदेश का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। Bihar में होली को लेकर रेल पुलिस एक्टिव मोड में नजर आ रही है। स्पेशल ट्रेनों पर फोर्स की नजर बनी रहेगी। यात्रियों की सुविधा के लिए पुलिस की ओर से विशेष अभियान भी चलाया जाएगा। होली के पहले ट्रेनों के अंदर फोर्स तैनात किए जाएंगे। नशाखुरानी गिरोह पर नकेल कसने के लिए सादी वर्दी में पुलिस के जवान तैनात रहेंगे और इसके अलावा रेल पुलिस ने एडिशनल फोर्स की मांग की है और साथ ही लोगों के लिए जागरूकता कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। साइबर अपराधी और नशाखुरानी गिरोह पर नकेल कसने के लिए रेल पुलिस ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। किसी भी तरह की परेशानी होने पर हेल्पलाइन नंबर नौ चार सात तीन एक नौ सात छह शून्य शून्य पर सूचित किया जा सकता है। हाईकोर्ट ने शराब मामले में दोषी अधिकारी पर लगाया जुर्माना। पटना हाईकोर्ट ने शराबबंदी मामले में गैरकानूनी रूप से स्कॉर्पियो गाड़ी को जब्त करने पर सुनवाई की और उसमें हाईकोर्ट ने दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की है। उन्हें एक लाख रुपए का अर्थदंड लगा है। दोषी अधिकारी याचिकाकर्ता को एक लाख रुपए देंगे। कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि दोषी अधिकारी को आठ सप्ताह के अंदर राशि का भुगतान करना होगा। न्यायाधीश पी बी बजंथी और न्यायाधीश आलोक कुमार पांडे की खंडपीठ ने हीरा कुमार दास के द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई की और उसके बाद अधिकारियों के जुर्माना भरने का आदेश दिया है। ये राशि याचिकाकर्ता के पास भेजी जाएगी। kk Pathak ने स्कूल का निरीक्षण कर दिए दिशा निर्देश। Bihar के गोपालगंज जिले में स्थित थावे डाट केंद्र में टोला सेवक और तालीमी मरकज के छह दिवसीय आवासीय प्रशिक्षण का kk Pathak ने निरीक्षण किया है और इस दौरान उन्होंने टोला सेवकों और तालीमी मरकज को मानदेय बढ़ाए जाने की जानकारी दी और उसके साथ ही अच्छे ढंग से स्कूलों में काम करने का आदेश दिया है। उसके बाद kk Pathak कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय और बुनियादी स्कूल में पहुंचे। यहां उन्होंने प्रधानाध्यापक को बुलाकर बच्चों की उपस्थिति के बारे में जानकारी ली। स्कूल में छियासठ प्रतिशत उपस्थिति को देखकर उन्होंने उपस्थिति को बढ़ाने का आदेश दिया है। पुलिस ने शराब के खिलाफ की कार्रवाई। Bihar के वैशाली जिले की पुलिस ने शराब पीने और शराब की तस्करी करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। यहाँ रुस्तमपुर थाने की पुलिस ने सुकुमारपुर दियारे में अवैध देसी शराब की 10 भट्टियों को ध्वस्त किया। पुलिस ने हजारों लीटर शराब को नष्ट किया है। वहीं मौके से 110 लीटर देसी शराब को बरामद किया है। हालांकि इस दौरान शराब तस्करों की गिरफ्तारी नहीं हो सकी। वो मौके से फरार होने में सफल रहे। उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस अभियान चला रही है। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है और साथ ही आगे की कार्रवाई में जुटी है। नौकरी के बदले जमीन मामले में सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन मामले में सीबीआई ने दिल्ली की अदालत में सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल किया है। इस आरोप पत्र में अशोक कुमार, बबीता और भोला यादव का नाम शामिल है। आरोप पत्र पर कोर्ट 14 मार्च को विचार करेगी। मालूम हो कि ये पूरा मामला जबलपुर रेलवे स्टेशन के पश्चिमी जोन से जुड़ा हुआ है। साल 2004 से लेकर 2009 के बीच ग्रुप डी की नियुक्ति में जमीन के बदले नौकरी देने का आरोप है। इसमें लालू प्रसाद यादव सहित भोला यादव, अशोक कुमार, बबीता आदि को आरोपी बनाया गया है। Bihar भाजपा कोर कमेटी की दिल्ली में बैठक। Bihar भाजपा कोर कमेटी की दिल्ली में बैठक होगी। इस बैठक में Bihar के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा, सम्राट चौधरी, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष संजय कुमार जायसवाल, पूर्व केंद्रीय मंत्री राधामोहन सिंह, पार्टी महासचिव मंगल कुमार शामिल हो सकते हैं। और इनके अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और राष्ट्रीय संगठन मंत्री बी एल संतोष भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। वहीं इस दौरान लोकसभा चुनाव को लेकर Bihar में सीट शेयरिंग और प्रत्याशियों को लेकर चर्चा की जा सकती है। मालूम हो कि इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 मार्च को बेगूसराय और औरंगाबाद में और 6 मार्च को बेतिया में रैली की थी और इसमें उन्होंने Bihar के लोगों को करोड़ों की सौगात दी। lalu Yadav ने पीएम मोदी पर बोला हमला। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने पीएम नरेंद्र मोदी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री जब भी Bihar आते हैं तब वो नौकरी, बेरोजगारी, महंगाई, गरीबी, विशेष राज्य का दर्जा आदि बातों पर बात करने से शर्माते हैं। टेलीप्रॉम्प्टर पर लिखी स्क्रिप्ट को पढ़ने और दशकों पुरानी बातों को दोहराने में वह भूल जाते हैं कि भाजपा 10 साल से केंद्र में और 15 साल से Bihar में सत्ता में रही है। lalu Yadav ने कहा है कि बीजेपी महंगाई के मुद्दे पर बात नहीं करना चाहती है। राजद सुप्रीमो ने नौकरी के मुद्दे को उठाते हुए पीएम नरेंद्र मोदी पर हमला बोला। उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने लालू प्रसाद यादव पर किया पलटवार।
Bihar के उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने लालू प्रसाद यादव पर पलटवार किया है। दरअसल lalu Yadav ने कहा था कि देश में महंगाई, बेरोजगारी और गरीबी के मुद्दे पर पीएम नरेंद्र मोदी को बोलने में शर्म आती है। इस पर विजय सिन्हा ने कहा है कि lalu Yadav की लालटेन अब बुझने वाली है, इसी घबराहट में वो बयानबाजी कर रहे हैं। डिप्टी सीएम ने कहा कि लालू प्रसाद पीएम मोदी के बयान से डर चुके हैं। प्रधानमंत्री ने कहा था कि परिवारवादी और भ्रष्टाचारी मानसिकता के लोग देश के लिए खतरा है। लालू प्रसाद यादव को लग रहा है कि उनकी पार्टी का भविष्य अंधकार में है, इस कारण वो अनाप शनाप बोल रहे हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच पांचवा टेस्ट मैच हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में खेला जा रहा है और उसमें देवदत्त पेडिक्कल ने डेब्यू किया है। इसके साथ ही 24 साल पुराना रिकॉर्ड भी टूट गया है। वहीं ऐसा पहली बार हुआ है जब एक ही टेस्ट मैच में पांच खिलाड़ियों ने डेब्यू किया हो। देवदत्त पडिक्कल इस टेस्ट मैच में डेब्यू करने वाले पांचवें भारतीय खिलाड़ी बन चुके हैं। मालूम हो कि आखिरी टेस्ट मैच में जसप्रीत बुमराह की वापसी हुई है, वहीं आकाशदीप को बाहर का रास्ता दिखाया गया। इधर रजत पाटीदार ट्रेनिंग के दौरान चोटिल हो गए थे, इस कारण उनकी जगह देवदत्त पडिक्कल को डेब्यू का मौका मिला। वहीं न्यूज लिखे जाने तक आखिरी टेस्ट मैच में इंग्लैंड का 190 रन पर 8 विकेट गिर चुका है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, उमेश श्रीदेव, रवि कुमार राम, सदुल्ला पालवी, नवल किशोर झा, धर्मेंद्र कुमार, वेद प्रकाश राम, मोहम्मद शकीर हुसैन, आर्यन आर्या, बाबूलाल मरांडी, रमेश यादव, लक्ष्मी मेहता, प्रिया राय, इंद्रदेव कुमार, नौशाद रजा, रवि शंकर, वरुण कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है आपके अनुसार भारत बनाम इंग्लैंड टेस्ट सीरीज में आखिरी मैच में किस टीम का पलड़ा भारी है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए आप देखते रहे Bihari news, और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।